सिधार्थ शुकला के मौत की खबर से हर कोई स्तब्द है, जैसे ही सिधार्थ की मौत की खबर आई, फिल्म और टीवी इंडस्ट्री में खलबली मच गई, किसी को यकीन नहीं हो रहा था कि वाकई ऐसा हुआ है। एक और जहां उनके परिवार, दोस्त और फैंस सदमे में हैं, तो वहीं कभी सिधार्थ के साथ विवादों के कारण चर्चा में रहने वाले आसीम रियाज भी यकीन नहीं कर पा रहे हैं कि आखिर ये कैसे हो सकता है। आसीम और सिधार्थ बिग बॉस 13 में एक साथ नज़र आये थे। उनके इस पोस्ट से ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि आसीम सिधार्थ की मौद से बुरी तरह तूट गए है। आसीम ने अपने इंस्टेग्राम एकाउंट पर सिधार्थ शुकला के साथ बिग बॉस वाली फोटो शेयर की है। साथ में लिखा है भाई मैं तुम से जनत में मिलूँगा। रिस्ट इन पीस सिधार्थ शुकला। बदा दे कि जहां सिधार्थ शुकला बिग बॉस 13 के विनर रहे थे वहीं आसीम रियास फर्स्ट रुनर अप रहे थे। उस सीजन में सिधार्थ और आसीम के पीश शुरुवात में गजब की बॉंडिंग देखी गई थी। सिधार्थ शुकला आसीम रियास को छोटा भाई मानते थे। हाला कि बाद में सिधार्थ शुकला और आसीम रियास के बीच खूब जगड़े भी हुए। लेकिन बिच बॉस खत्म होने के बाद आसीम और सिधार्थ सारे गिले शिक्वे भुला कर वापस दोस्ती के रिष्टे को सीचने लगे। सिधार्थ के मौत की खबर मिलते ही आसीम कूपर होस्पिटल भी पहुँचे थे। और तो और रश्मी देशाई भी उनकी मौत से सदमे में हैं। उन्होंने भी सिधार्थ शुकला की मौत की खबर सुनने के बाद एक तूटे हुए दिल की इमोजे ट्वीट की है। कर दो दो कर दो कि खबर मिलते ही आसीम की खबर सुनने के बाद प्राद प्राद भी सिधार्टी थे।